नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ब्रजेंद्र, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी जान रहे हैं कि यूपीटीईटी के आवेदन में बहुत सारी समस्याएं हो रही थी। किसी का फ़ोटो अपलोड हो नहीं हो रहा था तो किसी का फाइनल प्रिंट आउट नहीं मिल रहा था। बहुत तरह की समस्याएं हो रही थी जिससे अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा परेशान थे कि क्या होगा, उनका फॉर्म सबमिट नहीं हो रहा है, उनका फॉर्म कंप्लीट नहीं हो रहा है, फॉर्म भरे नहीं जा रहे हैं। इस तरह की बहुत सारी समस्याएं हो रही थी। बहुत सारे दोस्तों ने मैसेज के द्वारा सल्यूशन जानने की कोशिश की कि क्या होगा, कैसे होगा, आवेदन नहीं होगा तो एग्ज़ाम कैसे होगा और क्या एग्ज़ाम की डेट बढ़ेगी या फिर आवेदन की डेट बढ़ेगी। तो दुनिया भर की जो है सम, समस्याएं और दुनिया भर की बातें हो रही थी। तो उसी से रिलेटेड ये वीडियो है, न्यूज़ है। I hope आपको मिली होगी या नहीं मिली तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आवेदन में जो समस्याएं हो रही थी उनका समाधान हो चुका है। उनका क्या समाधान हुआ है, कैसे उनसे निजात पाई जा रही, उस उन सभी बातों का जिक्र मैं इस वीडियो में करने जा रहा हूँ और इससे आपके सभी प्रश्नों का जवाब मिल जाएगा कि आखिर जो समस्याएं आवेदन में हो रही हैं उनका शासन स्तर से क्या निराकरण किया जा रहा है और क्या वाकई आवेदन की डेट बढ़ेगी या जो भी समस्याएं टेक्निकल हो रही हैं उनका सल्यूशन निकाला जाएगा। तो आइए देखते हैं क्या न्यूज़ में। न्यूज़ में ये है कि सर्वर ठीक, जो सर्वर की प्रॉब्लम आ रही है, साइट बहुत बिजी चल रही है, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो रहा है ऐसा कहा जा रहा है। तो सर्वर को ठीक करने के लिए लगातार टीम काम कर रही है। मुंबई टेक्निकल एक्सपर्ट की भी टीम को बुला लिया गया है। तो अब आप देखिए कि सबसे बेहतरीन जो एक्सपर्ट टीम है मुंबई की उसे बुलाया गया, मुंबई टेक्निकल एक्सपर्ट टीम को बुलाया गया है। जल्द ही सबको सही होने की बात कही जा रही है। बहुत ही जल्दी जो है जो भी टेक्निकल एरर आ रहा है, जो भी समस्याएं आ रही है आवेदन की, वो ठीक कर ली जाएंगी। और अगर समस्या बनी रही और समस्या एक एक दो दिन और कंटिन्यू रहती है तो फिर 110% जो आवेदन की तिथि है उसे बढ़ाया जाएगा। चार छः दिन एक आध सप्ताह का समय और दिया जा सकता है आवेदन के लिए। ये सचिव पीएनपी जो है का ये स्टेटमेंट है कि ये जो समस्या हो रही है अगर बढ़ी, ये लगातार बनी रहेगी तो अभ्यर्थियों को इसको लेकर के बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर समस्या का सल्यूशन अभी तुरंत नहीं हो पाता है तो आवेदन की तिथि बढ़ा दी जाएगी ताकि प्रत्येक अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हो सके। तो कुल मिला के निष्कर्ष ये है कि किसी भी अभ्यर्थी का जो है फॉर्म बिना सबमिट किए हुए एग्ज़ाम नहीं होगा, यानी कि सभी को आवेदन करने का मौका मिलेगा। सब जब तक सभी का आवेदन नहीं हो जाता तब तक आवेदन की डेट को क्लोज़ नहीं किया जाएगा। तो आप इस बात से आश्वस्त रहें कि आवेदन आज नहीं हो रहा है, कल नहीं हो रहा है, जब भी होगा आवेदन होगा तभी परीक्षा होगी और तभी जो है डेट क्लोज़ की जाएगी। तो आवेदन को लेके परेशान ना हो, अपनी प्रिपरेशन करते रहें, अपनी तैयारी करते रहें। आवेदन आज नहीं तो कल ज़रूर होगा। हाँ, इतनी सी बात है कि डेट बढ़ा दी जाएगी ताकि सभी को सहूलियत मिल सके, सभी को आवेदन करने का मौका मिल सके। तो किसी का भी आवेदन छूटेगा नहीं, ये सचिव का कहना है। और इसलिए अब आप एकदम बेफिक्र होकर के प्रिपरेशन करते रहें, फॉर्म भरने के लिए ट्राई करते रहें। हो सकता है कल या परसों से चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएँ। Thank you.